Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में मैं अपने Bedroom का मेकओवर करने वाली हूँ। इसके साथ साथ बहुत से और भी टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो कि आपके घर को और ज़्यादा सुंदर बनाने में आपकी हेल्प करेंगे। तो पूरी वीडियो को देखना, जो भी वीडियो में अच्छा लगे ज़रूर बताना, ठीक है? तो यहाँ पे ये बेडशीट है मेरे पास। तो मैंने इस बेडशीट को वैसे तो बहुत यूज़ किया है क्योंकि आप देख रहे हो ना किस तरह से इसमें झोल गिर जाता है, क्योंकि इसके बीच में जो चिकनकारी का वर्क था इस बेडशीट के बीच में, जो अभी दिखाऊंगी आपको, और इस तरह से झोल बनता है ना जब बेड पे बिछाते हैं तो बिल्कुल भी इतना अच्छा लुक नहीं आता था। तो मैंने क्या किया था कि इसके जो बीच का जो पोर्शन है ये मैंने बाद में इसके ऊपर लगाया था, ठीक है। अभी आपको दिखाऊंगी कि पीछे से इसका ये चिकनकारी का वर्क है इसमें। तो मैंने फिर क्या किया था, एक कपड़ा लिया, जो तोल के वेट के कपड़े आते हैं वो कपड़ा लिया था और इसके ऊपर बीच में सेंटर में इस तरह से लगा दिया था। सेम इसके पिलोज़ में भी ऐसे ही सेंटर में लगा दिया था। तो बहुत अच्छी बेडशीट ये बन गई थी। अब क्या हुआ, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया इसमें झोल पड़ता है तो बार बार ये बेडशीट बहुत अच्छी नहीं दिखती है। हालांकि मैंने इसको काफ़ी यूज़ कर लिया है। तो अब मैं इसको फेंकना नहीं चाहती थी क्योंकि बहुत अच्छा कपड़ा था, तो मैं इसको रीयूज़ करना चाहती थी। आपके पास भी अगर कोई बेडशीट है तो आप उसको डेफिनेटली, कि कई बार होता है कोई बेडशीट बेड पे अच्छी अच्छे से नहीं आती है तो उसको आप इस तरह से रीयूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे तरीक़ों से रीयूज़ कर सकते हैं। अपने मेज़रमेंट के हिसाब से उसको कट कर लो बेडशीट को, क्योंकि मेरा मेज़रमेंट जो था ये बिल्कुल सेंटर का निकालना था मैं मुझे, तो मैंने इसको निकाल लिया है। अब आप चाहें तो अपने सेंटर टेबल पे, आप चाहें तो स्टडी टेबल पे इसको बिछा सकते हैं और कॉर्नर्स को इस तरह से फोल्ड करके आप चाहें तो लेस भी लगा सकते हैं या फिर फ्रिल लगा सकते हैं, जिससे कि और अच्छा इसका लुक आ जाएगा। बट मैं सिर्फ इसको फोल्ड करूँगी और फोल्ड करने के बाद मैंने इसको स्टडी टेबल पे जो है बिछा दिया था। हालांकि ये वाला जो स्टडी टेबल है ये काफ़ी लंबा है, काफ़ी बड़ा है, तो इस पे ये इतना अच्छे से नहीं आ रहा था। जो साइड में टेबल देख रहे हैं ना उस पर मुझे ये बिछाना है, बट बच्चा अभी काम कर रहा है तो मैंने सोचा कि बाद में दिखाएंगे, अभी आपको इस पर ही डाल के दिखा देती हूँ। तो है ना बहुत अच्छा आइडिया, आइडिया अच्छा लगा ना तो लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को और कमेंट भी करना। अब क्योंकि मैंने जैसे आपको बोला कि मैं अपने बेड जो Bedroom है उसको आपको दिखाने वाली हूँ और दिखाने वाली हूँ कि किस तरह से आप अपने Bedroom को नीट एंड क्लीन और बिल्कुल ऐसे रॉयल लुक देने की कोशिश कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से दिख रहा था, थोड़ा सा चेंज मैंने कर दिया था। देन मुझे लगा कि नहीं, बिफोर लुक और आफ्टर लुक मुझे सूट करना चाहिए था, इसलिए कुछ हो गया था, कुछ जो बाकी था वो मैंने आपको दिखा दिया। तो ये है मेरा ड्रेसिंग टेबल, ठीक है, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है, बिल्कुल कॉमन है, जो कि हर घर में होता है। तो इसी के ऊपर ये सामान रखा हुआ था जो कि मैंने उतार नीचे रख लिया है। इस इन सब चीज़ों को करने से पहले ना पूरे रूम की क्लीनिंग हो चुकी है, पूरे घर की भी क्लीनिंग हो चुकी है, रूम की भी, जैसे कि जो भी डस्ट वगैरह थी, झाड़ना था, जाले वगैरह लगे थे, वो सब क्लीन कर दी हैं, ठीक है।
उसके बाद मैंने ये काम स्टार्ट किया था। तो आप जो अभी मैंने आपको दिखाया, ये बॉक्सेस में मेरी कुछ ज्वेलरी है जो कि बहुत कम यूज़ करती हूँ और इसमें हेयर बैंड्स है बच्चों के, ठीक है। तो सबसे पहले जो भी चीज़ें हमने लगा रखी है ना, उनको निकालना स्टार्ट करो। और एक चीज़ और बताती हूँ, जब भी आपको क्लीनिंग करनी है, कुछ ऐसी क्लीनिंग करनी है, तो उस पूरे घर का काम होने के बाद जब आप रेस्ट करते हैं ना, उस टाइम, उस वाले टाइम को अपने लिए सिलेक्ट किया करो, ठीक है। तो ये देखिए, ये एक ड्राइंग पेंटिंग कुछ भी बोल सकते हैं, मैंने बनाई थी कोविड के टाइम पे और इसको काफ़ी अच्छे से यूज़ भी किया। मैं इसको एज ए की होल्डर के तरह यूज़ करती थी। और ये देखिए, जिस तरह से अगर कोई कोई भी हैंगिंग जो फ्रेम होता है ना, वो हम लगा देते हैं तो बस सारी चीज़ें उसी पे लटका दो, जिसको जो मिलता है वो इसी पे टांग के चला जाता है। तो ऐसा आपने नहीं करना है, इसलिए जहाँ पे की होल्डर होता है ना, वहीं पे इन ऐसी चीज़ों को हैंग किया करो। अब ज़रूरी नहीं है घर को डेकोरेट करने के लिए नई नई चीज़ें परचेज़ करने की ज़रूरत है, पुरानी चीज़ों से बहुत कुछ चेंज करके आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ, तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखना। ये देखिए, ये भी एक की होल्डर है और इसको भी ना मैंने जो है चेंज किया हुआ है, यानी कि जो एक्चुअल में ये आया था वैसा ऐसा नहीं आया था, कुछ और ही ये आया था। इसको भी मैंने आ, इस तरह से ये जो फ़ोटो लगा के और इस तरह से पेंट को चेंज करके मैंने इसको चेंज किया था। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ ये बिल्कुल मैंने इसके ऊपर चिपकाया हुआ है, ठीक है। तो इसी तरह से चीज़ों को चेंज कर कर के हम अपने घर को नया लुक दे सकते हैं। तो अब इन सारी चीज़ों को कैसे करना है, किस तरह से करना है, और काम को ना इस तरह से किया करो कि वो बोझ ना लगे। ऐसा हम किस तरह से कर सकते हैं, एक एक पोर्शन लिया करो। सपोज करो आज इस वाली दीवार को ले लिया, एक दिन ड्रेसिंग को ले लो, है ना, एक दिन फिर बेडशीट वगैरह चेंज कर लो। इस तरह से काम किया करो कि आपको बोझ ना लगे काम, ठीक है। अब मेरे पास ये एक प्लांटर है जो कि आप जानते हो करवा चौथ होता है या फिर अहोई अष्टमी के जो फास्ट होते हैं उनमें हम इन इन इनको लेके आते हैं। इसके बाद मैं इनको क्या इस तरह से यूज़ करती हूँ क्योंकि यूज़ करने बहुत ज़रूरी होते हैं और हर बार मैं नए परचेज़ करती हूँ, उनको पेंट करके प्लांट लगा लेती हूँ। ये कम से कम तीन साल पुराना है, ठीक है। अब इसको भी नया लुक देंगे और किस तरह से यूज़ करेंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो सबसे पहले मुझे लगा कि इस जो पेंट मैंने किया है ना, इसको मैं रब कर देती हूँ, निकल जाएगा। और ये बिल्कुल पेंट के बारे में भी कौन सा पेंट आप यूज़ कर सकते हो, बहुत जल्दी मैं एक वीडियो शेयर करूँगी तो उसको भी देखना। तो आप देख सकते हो आपके सामने मैं इसको घिस रही हूँ, बट ये उतना अच्छे से नहीं निकल रहा है, ठीक है। तो जो भी पेंट हम करते हैं ना वो काफ़ी अच्छे से चलते हैं। तो अब देखिए, क्योंकि कुछ और करना था मुझे इस पर, तो मैंने क्या किया, इनको पेंट करके रख दिया था और ये रात हो चुकी थी और मेरा यहाँ पे ये मकसद था कि रात को मैं इनको पेंट करके छोड़ दूँगी तो सुबह तक ये अच्छे से ड्राई हो जाएंगे और फिर इनको हम नेक्स्ट जो काम करना है वो कर पाएँगे। और देखिए सारे पिलो वगैरह डाल दिए और इस तरह का हाल हो जाता है जब मैं काम करती हूँ तो एक साइड बैठ के करना पड़ता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग ये सारी चीज़ें ड्राई हो चुकी थी। अब टाइम था घर को या रूम को एक नया लुक देने का। तो मैंने क्या किया, देखिए सबसे आसान तरीका होता है अपने घर को डेकोरेट करने का प्लांट से। और प्लांट में सबसे वो प्लांट जिसको बिल्कुल भी केयर की ज़रूरत नहीं होती वो है मनी प्लांट, ठीक है। और ये बहुत बड़ा हो गया था, मैंने इसमें से कट करके अपने किचन में लगा दी और भी बहुत जगह मैं लगाती रहती हूँ। और वो जो बोर्ड जो मैंने अभी आपको दिखाया था जिस पे कि कुछ पेंटिंग थी, उसको मैंने ब्लैक कलर करके और ये एक कोटिंग लिखी है इसके ऊपर। और ये जो चीज़ मैं कर रही हूँ ना, ये फिक्स नहीं है अभी, क्योंकि दिवाली और दशहरा तक आपको बहुत कुछ और भी चीज़ें, अच्छी अच्छी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर कर देना। तो इस तरह से मैंने इन चीज़ों को हैंग कर दिया और बहुत ही सुंदर लग रहा था। आप ज़रूर बताना आपको कैसा लगा है, ठीक है। और ये देखिए, ये जो पोर्ट मैंने पेंट किया है फिर से ये बिल्कुल नया हो गया और इससे इसकी लाइफ बढ़ जाती है। तो इसी तरह से छोटी-छोटी चीज़ें करके हम अपने घर को और सुंदर और ब्यूटीफुल बना सकते हैं बिना किसी खर्चे की। तो मैं यहाँ पे ये जो वर्डिंग्स मैंने लिखी है ये आपको दिखाना चाहती थी। सच अ ब्यूटीफुल वर्डिंग है ये वाकई ही, क्योंकि एजुकेशन से बढ़कर कुछ नहीं है। अगर आप लाइफ में सक्सेस होना चाहते हैं तो अपने बच्चों को वेल एजुकेटेड ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से मैंने देखिए कुछ इस तरह से इन इस वाले पोर्शन को तो कर दिया ठीक। अब बारी आती है बाकी की चीज़ों की। जैसे कि मैंने आपको बोला धीरे धीरे करके करती हूँ, एक साथ सारा काम करने की कोशिश नहीं करती हूँ, नहीं तो टायर्ड हो जाते हैं, ठीक है। अब ये जो टेबल है ये भी मैंने पहले नहीं था तो अभी मैंने यहाँ पे लगाया है, क्योंकि पहले बेड की पोजीशन भी कुछ और थी, ये भी मैंने चेंज की है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक फ्लावर पॉट रख दिया है और साथ ही साथ रखा है एक प्लांट, ठीक है। ये लाइव प्लांट है जो रात के समय भी अपने आपके घर में ऑक्सीजन देते हैं, इसलिए इस तरह के प्लांट्स आप अपने रूम में रख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आप अपने घर को क्लीन कर लो और चीज़ों को ना मैं चेंज करती रहती हूँ, कभी कोई चीज़ कहाँ कहीं पे रख दी, कोई कभी कोई चीज़ कहाँ पे रख दो। इस तरह से चेंज करने से भी एक नया लुक मिलता है। हर बार ज़रूरी नहीं है कि हमें नई चीज़ें परचेज़ करके ही हम अपने घर को अच्छा दिखा सकते हैं। जो है उन चीज़ों को नीट एंड क्लीन रखिए और हमें बचपन से यही सिखाया गया है और हम और हमारे पेरेंट्स हमेशा यही सिखाते हैं कि अच्छे से घर को क्लीन रखो, और बस यही हमारी हैबिट बन गई है, ठीक है। तो अब अच्छे से मैंने अपने ड्रेसिंग को भी क्लीन कर दिया है और बिल्कुल नॉर्मल है। अगर आप देखना चाहते हो तो कमेंट करना कि मैं किस तरह से अपने ड्रेसिंग को, छोटे से ड्रेसिंग को अरेंज करके रखती हूँ, सारी चीज़ें अच्छे से रखती हूँ, ठीक है। अब मैं पूरे जो रूम है ना उसका एक लुक आपको दिखाना चाहती हूँ। तो कुछ बाहर से इस तरह से एंट्री होती है और बिल्कुल नॉर्मल है क्योंकि गवर्नमेंट के फ्लैट हैं और थोड़ा सा इसी तरह के होते हैं, लेकिन पेंट अभी किया था बहुत अच्छे से तो दीवारें गंदी नहीं हैं, ठीक है। तो ये फ्रंट की दीवार है, ये वाली वीडियो भी आपके साथ बहुत जल्दी शेयर करने वाली हूँ। ये सारा मैंने ही किया है, किस तरह से किया है, किस तरह से आप चीज़ें कर सकते हैं, बिना किसी खर्चे के आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। तो पहले ये दीवार मेरी बिल्कुल खाली थी और देखिए मैंने इसको कितना सुंदर और कितने अच्छे तरीके से कर दिया है। अभी थोड़ा सा और बाकी है इसमें आ, कुछ ऐड करना, जो कि बहुत जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, ठीक है। तो ज़रूर बताना किस तरह से कैसा लगा आपको ये। तो ये बिल्कुल सच्ची चीज़ें हैं, अपनी लाइफ में मोटिवेशन होना बहुत ज़रूरी है। Be the best version of yourself. तो हमें अपना बेस्ट बनना चाहिए, खुद पे विश्वास रखना चाहिए और एक रेस अपने आप से चालू रखनी चाहिए। दूसरों से हमें अपने आप को कंपेयर नहीं करना चाहिए, हमें अपने आप से खुद को कंपेयर करना चाहिए कि लास्ट ईयर हम कहाँ थे और आज कहाँ हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह से दिख रहा था। इसके बाद आप देख सकते हैं बेड पे आ, कुछ भी ऐसा चेंज नहीं किया है मैंने ऐसा, जैसा कि मैंने बोला धीरे धीरे करके मैं काम करती हूँ, नहीं तो मुझे भी बैक पेन का इश्यू हो जाता है। तो इसी तरह से अभी जितना किया है उतना मैं आपको दिखा रही हूँ, जो कि बिल्कुल बेसिक है, बिल्कुल कॉमन है। आपके घर में छोटे बच्चे हैं ना तो भी कर सकते हैं। कोई भी डेकोरेशन ऐसा नहीं दिखाऊंगी जो कि बिल्कुल ऐसे लगेगा कि अगर बच्चे हैं घर में और वो नहीं कर सकते हैं। तो ये देखिए लाइव प्लांट, क्योंकि यहाँ पे ना विंडो है तो ये प्लांट अच्छे से सर्वाइव करेगा। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे देखिए कैंडल रखी थी, इस कैंडल का जो बच कैंडल का ये क्या बोलते हैं, मतलब इसमें कैंडल थी जो फ्रेगरेंस वाली है, कैंडल जल चुकी है। और इसमें मैं अब धूप बत्ती अगरबत्ती कुछ ऐसा लगा देती हूँ, जो धूप बत्ती होती है वो हर रूम में फ्रेगरेंस ज़रूर देनी चाहिए, जैसे धूप बत्ती हुआ, अगरबत्ती हुआ, या जो भी धुआं ये आप आपको ठीक लगता है। तो ऊपर देखिए मैंने ये जो बॉक्स रखा है इसमें सारे हेयर बैंड्स हैं, जैसे पार्टी वियर होते हैं ना बच्चों के, वो सारे हैं, क्योंकि नहीं तो इधर उधर बिखरे रहते हैं, बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते और टूट भी जाते हैं, ठीक है। ये कुछ इस तरह से मेरा रूम दिख रहा है और कुछ भी ऐसा चेंज नहीं है, बिल्कुल कॉमन है। आप बोलोगे ना तो ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। ये बहुत इंपॉर्टेंट बास्केट है, ये बास्केट रहती है यहाँ पे। एक तो सबसे पहले ये ऑयल है, ऑयल जब भी यूज़ करते हैं ना थोड़ा बहुत बच्चे गिरा ही देते हैं, इसलिए इस तरह से टिश्यू लगा के अलग से रखा है, नहीं तो सारे घर में सारी जगह पे ऑयल ऑयल हो जाता है। और कुछ मेडिसिन जैसे झंडू बाम हुआ, विक्स हुआ, ये चीज़ें मैंने यहाँ पे रखी हैं। कभी भी रात को ज़रूरत पड़ जाती है या कभी भी हम सो रहे होते हैं तो वहीं से लेके हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये चीज़ें मैंने कुछ आ, इस तरह से यहाँ पे रखी हैं। और ऑयल का आप इस तरह से टिश्यू रखें नीचे और अलग से रखें सेपरेट। ये दो ड्रॉयर रखे हैं, इनमें भी जो डेली क्लचर, पिन या हेयर बैंड, जो भी हेयर बैंड नहीं क्लचर वगैरह यूज़ होते हैं, पिन, रबर, वो सब है, ठीक है। और बहुत अच्छा लगा मुझे तो। और जो ये कोटिंग लिखी है ना, ऐसी ऐसी कोटिंग आप अपने घर में यूज़ किया करो, जो ये विचार मैंने लिखे हैं, क्योंकि इससे एक मोटिवेशन मिलता है। और जो दिन भर की नेगेटिविटी और जो आजू बाजू की जो भी नेगेटिविटी होती है ना, जो लोगों के थॉट होते हैं, उनसे हम दूर हो जाते हैं। तो ये जो टेबल है, बेड का जो साइड टेबल है वो है। तो यही यहाँ से मैंने बेड से, बेड में क्योंकि ड्रॉयर है और वहाँ से कुछ सामान निकाला था तो इसलिए मैंने इसको निकाल दिया है, ठीक है, यहाँ से। तो अभी ये यहाँ पे लगेगा, अभी आपको दिखाऊंगी। और ये जो क्या बोलते हैं, कर्टेन्स है, देखिए विंडो से इतनी अच्छी धूप आ रही है, बहुत अच्छे से वेंटिलेशन बहुत अच्छा है मेरे घर में, बिल्कुल भी ऐसे घुटन या फिर सफोकेशन के जैसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको दिखाना चाह रही थी कि कम खर्चे में भी आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। कभी भी ये मत सोचिए कि बहुत महंगी महंगी चीज़ें लेके हम अपने घर को डेकोरेट करेंगे। सबसे आसान तरीका होता है प्लांट्स को ऐड कीजिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ आपको कि किस तरह से एक ही रोड पे मैंने जो है डबल लेयर कर्टेन्स डाले हैं और बहुत अच्छा लुक आ रहा है। आप ज़रूर बताना कि आपको कर्टेन्स कैसे लगे, क्योंकि अभी नहीं, ये बहुत पहले से डाले हुए हैं मैंने, काफ़ी टाइम पुराने हैं, लेकिन मैंने इस तरह से अभी डाला है। ये है एक और दीवार, एक और साइड जिसको मेकओवर करना अभी बाकी है। और यहाँ पे ये सिंगल बेड रहता है क्योंकि हमें ज़रूरत पड़ती है इसकी, ठीक है। तो इसका मेकओवर अभी बाकी है, सिर्फ इसी तरफ का हुआ है, अभी एक साइड का बाकी है जो बहुत जल्दी आपके साथ शेयर करूँगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। तो इसी तरह से आप भी अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। एक ये चीज़ दिखाना चाहते थे, जो डेली के यूज़ के हेयर बैंड होते हैं इधर उधर गिरते रहते हैं, तो ये साइड वाली जो ड्रेसिंग के साइड का एरिया वैसे भी काम नहीं आता, तो यहाँ पे इस तरह के हुक्स लगा के, इस तरह की चीज़ें लगा के आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जो कि ईजिली मार्केट में मिल जाती हैं। आप देखिए कर्टेन्स, क्योंकि अब नाइट हो चुकी थी और नाइट में ना कर्टेन्स का लुक और अच्छा आता है, क्योंकि दिन में तो बाहर की तरफ से रोशनी आ रही थी। और इस तरह से जो ऊपर का कर्टेन है ये थोड़ा सा आ, क्या बोलते हैं, पतला होता है, और ये मैंने लगाया। और ये बैंगल्स आपने देखा होगा मेरी बहुत सारी वीडियो में मुझे पहने हुए, इसको मैंने, इससे मैंने इसको टाई किया है और बहुत अच्छा लिख रहा है। मुझे तो ये कलर कॉम्बिनेशन जो कर्टेन्स का है ना, ये बहुत अच्छा लगता है, मतलब वन ऑफ माय फेवरेट ये कलर जो कॉम्बिनेशन है। आप ज़रूर बताना आपको कैसा लगता है। रात के समय इसका अच्छे से लुक आ रहा है, आप देख सकते हैं, है ना। और बस ये एक छोटी सी वीडियो थी, इस तरह से आप चीज़ों को मेंटेन करके रख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। Thank you for watching.